चंदा ओ चंदा ऐसे ने शुराई के रिमेरे निंदी जागे सारी रहना ऐड़े मेरे नैना जागे रहना आए आए अथे रिमेरे नैना एक बात मेरो को मालुम है कीशन ने कंस को मार दिया था यह वो कलाकार है जब स्क्रीन पर आते हैं तो दुखी से दुखी मन भी खुश हो जाता है पेट पकड़ पकड़ कर लोग हसते हैं भारतिय सिनेमा के ऐसे कमीडियन जिसने जब चाहा हसाया और जब चाहा रुलाया हम बात कर रहे हैं प्रोड्यूसर, डिरेक्टर, एक्टर मेहमूद अली खान की जन 29 सितंबर सन 1932 में हुआ मुस्लिम को तसलीम मर्द है हिंदू को पर नाम प्यारे मैं हूँ एक हज्याम महमूद साहब के माता पिता खुद एक्टर और डांसर थे मुंबई में अक्सर ये स्टेज शोज पर नजर आते थे और साथ ही कुछ फिल्मों में भी महमूद साहब की एक बड़ी बहन थी और छे छोटे भाई बहन इनकी बहन मीनू मुमताज एक बहुती प्रतिभाशाली, डांसर और करेक्टर एक्टरिस थी ये किस्सा मशूर है कि महमूद साहब अक्सर शरारतें किया करते थे और एक ऐसी ही शरारत की वज़े से इन्हें बॉंबे टॉकीज की फिल्म किस्मत में बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट काम मिला हुआ यू था कि अशोक कुमार यानि कि दादा मुनी जो फिल्म किस्मत के हीरो थे एक चाइल्ड आर्टिस्ट को ढून रहे थे जो उनके बच्चमन का रोल प्ले कर सके ऐसे में स्टूडियो के इर्द गिर्द एक शैतान बच्चा नजर आया और वो कोई और नहीं वो थे महमूद सहाब दादा मुनी ने देखा इने और फाइनल कर दिया इस तरह से इनके करियर की शुरॉआत दूई मेहमूद सहाब ने हर तरीके का छोटा मुटा काम किया जिससे इनकी रोजी रोटी चल सके यहां तक कि अंडे और पोल्ट्री प्रोडक्स बेचा करते थे और फ्रेजडी कुईन मीना कुमारी को टेबल टेनिस से खाया करते थे इस तरह से इनका थोड़ा बहुत गुजारा हो जाया करता था मीना कुमारी ने इनकी मदद करने की कोशिश की और एक बड़े प्रेड्यूसर डिरेक्टर बियार चोपरा से कहा कि आप महमूत को जरूर रोल दीजिए पर जब महमूत सहाब को इस बात का पता चला तो साफ इंकार कर ये फिल्म से बाहर आ गए ये कभी नहीं चाहते थे कि किसी तरह से इनके स्वाफिमान को कोई ठेस पहुँचे इसके बाद मशूरो मारूफ प्रेड्यूसर डारेक्टर एक्टर गुरुदत के साथ इनकी ट्यूनिंग बहुत अच्छी जमीर गुरुदत साहब की फिल्म प्यासा में एक छोटा सा करदार निभाते महमूत नजर आए क्यों मा आगिया तुम्हारा कालिदा शायरी खेती समझ कर सब गधे चरने लगे बोर्दा और कहां जाए पराई रोटियां तोडने को इसे और कौन सा घर मिलेगा तो उनकी कुछें सुन बेटा देखा बोर्दा कामाई धोमाई हम दोनों की और माँ पकवान खिला रही है अपने उस लागले को मैं तो खाने वाले की बेशर्मी की दाद देता हूँ कोई गैरत वाला होता तो इस घर के पकवान खाने के बजाए सरक की धूर पागला कहीं बेतर समझता चोटे मोटे किरदार निभाते महमूद सहाब बड़े डरेक्टर के साथ जुड़ गए फिल्म सी आईडी रही हो या दो भीगा जमी या फिर प्यासा बताओ डरेक्टर और एक्टर इन्हें सबसे बड़ा ब्रेक मिला फिल्म भूत बंगला में जिसमें इनके साथ थी हाँ का मज़ा है उम्र पड़ी है जल भी क्या है अभी नहीं कभी सही धीरे धीरे महमूद सहाब की कमेड़ी की जी ठाक जमी की बहुत सी फिल्मों में महमूद साथ का होना जरूरी हो गया ता लिजनरी कमीडियन जॉनी वॉकर के बाद महमूद सहाब एक ऐसा नाम बन के आए जो सिल्वर स्क्रीन पर च्छा गया यूँ तो महमूद सहाब ने बहुत हसाया पर एक ऐसी फिल्म इन्होंने बनाई जिसने लोगों के आखों में आस उभर दिये ये फिल्म थी कुमारा बाब जिसमें एक रिख्षे वाला एक पोलियो ग्रस बच्चे को पालता है महमूद सहाब उन एक्टर्स में से रहे जिने बहुत ही जबर्दस गाने मिले और इनके लिए प्लेबैक दिया महम्मद रफी और मन नाडे ने मामा ओ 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 मामा मामा तैरवाले खाएं चकर ऐसा है अपना चकर है अपना चकर में तुम नहीं आना प्यारे मामा ये गोरे गाला तंदाना, ये रेशमी बाला तंदाना, ये सोला साला तंदाना, है तेरे खयाला तंदाना, हम तेरे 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 चाहने वाले हैं, हमे काले आई तो क्या हुआ दिल वाले हैं ये बात जानकर भी हैरानी होती है कि मशूरो मारूप म्यूजिक डिरेक्टर आरडी बर्मन को पहला ब्रेक देने वाले इंसान महमूत थे फिल्म का नाम था छोटे नवाब और फिल्म इंडस्ट्री में सभी लोग इने भाई जान कहके पुकारा करते थे सूपरस्टार अमिताब बच्चन महमूत सहाब के ही घर में बतौर किरायदार रहते थे तकरीबन 11 महीने बच्चन सहाब इनके यहां रहे और फिर महमूत के छोटे भाई अन्वर अली के कहने पर अमिताब बच्चन को फिल्म Bombay to Goa में बतौर हीरो लिया गया जिसमें हरोईन थी अरुना एरानी यह बाद भी चर्चा में रही कि महमूत सहाब और अरुना एरानी का प्रेम संबन था इस वज़े से अरुना जी को फिल्म बॉंबे टुगोवा में बत और हिरोईन लिया गया पर अपने आखरी दिनों में महमूद अमिताब बच्चन से खासे खफा नजर आए वज़ा ये थी कि जब इनकी बाइपास सर्जरी हुई उसी हॉस्पिटल में अमिताब बच्चन के पिता डॉक्टर हरीवन्च राय बच्चन का भी ट्रीटमेंट चल रहा था अमिताब अपने पिता से मिलने जरूर आए पर महमूद के कमरे में कभी नहीं गए एक वक्त ऐसा था जब महमूद डारेक्टर पियल संतोशी के यहां बतौर ड्राइवर काम किया करते थे और फिर वो वक्त आया जब पियल संतोशी के बेटे राजकुमार संतोशी ने इन्हें अपनी फिल्म अंदाज अपना अपना में एक बहुत ही अनोखा किरदार निभाने को दिया यह कैसे कलाकार थे जो बहुत भावुक थे बहुत ही इमोशनल फिल्म्स इन्होंने बनाई इनकी जोड़ी आईएज जोहर और शुबा खोटे के साथ खूब जमी फिल्म पर डोसन में बताओर साउथ हिंडियन म्यूजिक टीचर का करदार इन्होंने ऐसा निभाया कि आज भी वो हमारी यादों में ताजा है दिल की लंबी बिमारी की वज़े से तेज जुलाई सन 2004 में यूएस के पेंसिलवेनिया में महमूद सहब ये दुनिया छोड़ गए भारती सिनेमा के इतिहास में महमूद अली खान का नाम हमेशा गर से लिया जाएगा परिफ पर ये शोड़ परिफ पगली है मैं कहता हूँ आप सब पागल है जोनों मुझे लगपती का बेटा संदर आप लोगों में से किसी ने ये मालूम करानी की कोशिश की ये बाद खेचे ये जोड़ नहीं लगपती सुनते ही सब मक्षी की तरह मेरे जिल फिलाने लगपती अल्ट्राहिंदी और ट्विटर.com अल्ट्राहिंदी पर